और बात करते हैं मध्य प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री uma bharti की। जी हां, uma bharti इन दिनों अपने आक्रामक शैली और विवादित बयानों के चलते लगातार चर्चाओं में है। लेकिन आज uma bharti बिना बुलाए बीजेपी कार्य समिति की बैठक में पहुंच गई और जब वो बैठक में पहुंची तो चारों तरफ खुसुर पुसुर होने लगी। आपको सुनकर यह आश्चर्य होगा कि uma bharti साल 2005 से लेकर अभी तक bjp की किसी भी प्रदेश कार्य समिति की बैठक में शामिल नहीं हुई, लेकिन वो आज पहुंच गई और जब वो पहुंची तो मंच पर कुर्सी नहीं थी। आनन फानन में प्रदेश के संगठन महामंत्री हितानंद शर्मा ने अपनी कुर्सी छोड़ी और uma bharti को बिठा दिया और अपने लिए फिर दूसरी कुर्सी मंगवाई। दरअसल भोपाल के bjp कार्यालय में कार्य समिति की विशेष बैठक चल रही है। पहला सत्र शुरू हुआ ही था कि पूर्व मुख्यमंत्री uma bharti bjp कार्यालय में सीधे पहुंच गई, मीटिंग के हॉल में पहुंच गई, जबकि उनको कोई भी आमंत्रण नहीं था। मौजूदा दिग्गज bjp के नेता uma bharti को देखकर असहज महसूस कर रहे थे और उसके बाद जैसा कि मैंने आपको बताया कि तत्काल संगठन महामंत्री उठे हितानंद शर्मा, फट से उन्होंने अपनी कुर्सी उनको दे दी और अपने लिए दूसरी कुर्सी मंगा ली। हालांकि uma bharti मीटिंग में ज्यादा देर तक नहीं रुकी और ना ही उन्होंने भाषण दिया और ना ही किसी से ज्यादा बातचीत की। लेकिन 2005 में मुख्यमंत्री पद से हटाए जाने के बाद 18 साल बाद, 18 साल बाद uma bharti भोपाल में bjp की किसी बैठक में शामिल होने आई थी, वो भी बिना बुलाए। अब इसके क्या मायने निकाले जाए? दरअसल uma bharti पार्टी में खुद को सक्रिय बनाए रखने के लिए अब मध्य प्रदेश में ताल ठोक रही हैं, क्योंकि आपको याद होगा पहले वो मुख्यमंत्री पद से हटाई गई, उसके बाद उन्होंने पार्टी को चैलेंज किया गया, पार्टी से निलंबित किया गया, उसके बाद निष्कासित किया गया, बाद में फिर नितिन गडकरी और संघ के प्रयासों से वो bjp में वापस आई और मध्य प्रदेश के सभी नेताओं से चर्चा हुई कि भाई उमा जी को हम ले रहे हैं। लेकिन प्रदेश के ज्यादातर नेताओं ने कहा कि अगर उमा जी फिर से आ गई तो मध्य प्रदेश का ताना बाना bjp का फिर बिखर जाएगा, अनुशासनहीनता हो जाएगी, गुटबाजी हो जाएगी। तो दिल्ली बैठे bjp के नेताओं ने एक रास्ता निकाला। रास्ता यह था कि क्यों ना uma bharti को मध्य प्रदेश से किसी दूसरे राज्य ले जाया जाए। चूंकि uma bharti बुंदेलखंड की प्रभावी नेता रही, तो उन्हें मध्य प्रदेश से ही सटे हुए राज्य उत्तर प्रदेश ले जाया गया और झांसी से लोकसभा का चुनाव लड़ाया गया।
वो जीत गई और जीतने के बाद केंद्र में मंत्री भी बन गई, जल संसाधन मंत्री बनी। लेकिन फिर अपने बयानों को लेकर या कार्यप्रणाली को लेकर धीरे धीरे वो दिल्ली के नेताओं के यानी कि केंद्रीय नेतृत्व के निशाने पर और उसके बाद फिर उन्हें लोकसभा चुनाव नहीं लड़ाया गया, राज्यसभा नहीं दी गई और केंद्र में मंत्री नहीं बन पाई। लेकिन uma bharti अभी भी सक्रिय राजनीति में रहना चाहती है। लेकिन अब उनका मानना है कि किसी दूसरे प्रदेश से नहीं बल्कि वो अपने ही प्रदेश से राजनीति करना चाहती है, उपस्थिति दर्ज कराना चाहती हैं। इसलिए मध्य प्रदेश के नेता ना चाहें, केंद्र के नेता ना चाहें, लेकिन उन्होंने अपनी उपस्थिति मध्य प्रदेश में सामाजिक सरोकार के विषयों के जरिए दे दी है। और इसी कड़ी में वो अपना हक मानते हुए बीजेपी की प्रदेश कार्य समिति में पहुंच गई तब, जबकि उन्हें नहीं बुलाया गया। हालांकि ऐसी तमाम गतिविधियां उमा जी की रही हैं, लेकिन पिछले दिनों अपने ट्वीट में उन्होंने मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के खिलाफ ही बयान दे दिया था, जिसके बाद बीजेपी ने वहां से दूरी बना ली थी। तय यह हुआ था कि उमा को बीजेपी में, बीजेपी के किसी कार्यक्रम में नहीं बुलाया जाएगा और ना ही अगले चुनाव में उनसे प्रचार भी कराया जाएगा। लेकिन अब बीजेपी कार्यालय में uma bharti बिन बुलाए पहुंच गई हैं मेहमान की तरह और खलबली मच गई है। लेकिन इस इस बीच वो शिवराज सिंह चौहान की तारीफ भी कर रही हैं, उनके काम की भी तारीफ कर रही हैं, उनके प्रयासों की भी तारीफ कर रही हैं और अपने लिए एक संकेत खोज रही हैं और पार्टी को भी एक संकेत दे रही हैं। लेकिन फिलहाल बीजेपी का कोई भी नेता इस मामले में बोलने से बच रहा है कि उमा जी का संकेत क्या है या बीजेपी का संकेत क्या है। लेकिन इतना जरूर तय है कि मध्य प्रदेश में 10 महीने बाद होने जा रहे विधानसभा चुनाव में uma bharti बीजेपी में अपनी उपस्थिति दर्ज करा रही हैं और इस बार किसी दूसरे प्रदेश से नहीं बल्कि मध्य प्रदेश से ही चुनाव लड़ने की उन्होंने ठानी है। मध्य प्रदेश के बीजेपी नेता भले ही uma bharti को प्रदेश में सक्रिय होने से खुश ना हो, लेकिन उन्होंने, uma bharti ने यह तय कर लिया है कि वो अपना राजनीतिक खेल अब मध्य प्रदेश से ही खेलेंगी और अगर नहीं खेल पाई तो खेल बिगड़ भी सकता है। अब बीजेपी यह तय कर ले कि वो उन्हें अपनी टीम से खिलाना चाहती है या फिर वो किसी और की बी टीम बनकर मध्य प्रदेश में खेल खेले, ये पार्टी को तय करना है। पार्टी के सामने कई चुनौतियां हैं और वो चुनौतियां पार्टी के सर्वे में लगातार दिखाई दे रही हैं। इसलिए कौन सा model, Karnataka model, Gujarat model, Uttar Pradesh model, कौन सा मॉडल मध्य प्रदेश में अपनाया जाएगा, इसके लिए थोड़ा सा इंतजार और करना पड़ता है।